Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 22 का result आ चुका है। अभी हमें Counseling Start होने का इंतजार है। तो MBBS BDS की Counseling कब से Start हो सकती है, MCC की Counseling कब Start हो सकती है और स्टेट की Counseling कब तक Start हो सकती है, क्या इसमें कोई अड़चन तो पैदा नहीं होगी, इस विषय पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप Counseling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, Veterinary, MBBS, BDS सभी कोर्सेज के लिए ये बुक अवेलेबल है। हाँ, इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने वो सारी जानकारी दे रखी है जो आपको जानना जरूरी है। इसमें seat matrix, Fees Structure 2022 में आपको कैसे चॉइस फिल करनी है, सर्विस बॉन्ड की जानकारी, हर एक स्टेट के Counseling प्रोसेस के बारे में जानकारी दी गई है। तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही आप इसको डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब हम बात करेंगे MCC की all india quota, AIIMS, JIPMER, ESIC और Deemed University की Counseling कब से Start हो सकती है। तो इसमें जनरली 10 से 15 डेज का समय लिया जाता है एनटीए द्वारा MCC और स्टेट को कैंडिडेट का result और अदर डाटा प्रोवाइड करने के लिए। इन सबको देखते हुए हम आशा कर रहे हैं कि 20 सितंबर के नियर बाई MCC की यूजी की Counseling Start हो सकती है और उसके 10 डेज के बाद स्टेट की Counseling Start हो जाती है। कुछ स्टेट registration पहले ही ओपन कर देते हैं, जैसे पौंडीचेरी, मणिपुर, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश इत्यादि। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जैसे ही स्टेट और MCC के registration Start होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे और Counseling के regarding हर एक अपडेट भी आपको हमारे चैनल के थ्रू मिलेगी। अब हम बात करें कि इस Counseling में कोई कोर्ट केसेज या अन्य कोई कारण, अ, इफेक्ट तो नहीं कर सकता है कहीं, जिसके कारण ये Counseling डिले हो सकती है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि पीजी की Counseling 15 सितंबर 22 से Start होने जा रही है। तो इसमें यूजी में भी इस प्रकार की कोई अड़चन पैदा होने की संभावना नहीं है। किसी भी कारण ये डिले होने की पॉसिबिलिटी नहीं है। इसमें जब यूजी की, अ, सॉरी पीजी की Counseling Start हो सकती है तो पीजी और यूजी के लिए रे-, अ, रूल सेम ही है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। Counseling में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें। तो ये जानकारी थी यूजी की Counseling के बारे में। तो मिलेंगे नए अपडेट्स के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।